अमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके साथ में हूँ मीखा कोशे को चली खबरों की शिरुवात करते हैं खाटू शाम जी मंदिर में भगदर मामले में बड़ी अपडेट आपको बता देते हैं मुखे मंत्री अशोग गैलोत ने जाँच के आदेश दिये हैं और कहा है कि हाथसे की संभागिया आयुक्त द्वारा जाँच की जाएगी और इस घटना में इम्रतकों के परिजनों को पांच पांच लाख रुपे दिये जाएंगे हाई लोगो 20,000 रुपे सहायता राशी दी जाएगी तो मुखे मंत्री सहायता कोश देने के लिए निर्देश दिये गए हैं मुखे मंत्री सहायता कोश से ये रुपे दिये जाएंगे जिला कलेक्टर अविचल चत्रुवेदी का बयान आया उन्होंने का महिलाश औधालू की मौत भगदर से नहीं बढ़ते भीड के दबाव के चलते हुई है राजे सरकार ने की इम्रतक आश्रितों के लिए 5-5 लाख रुपे की घोशना जिला कलेक्टर ने प्रेस वारता के दोरान बयान दिया कि प्रवेश दर्शन मार्क का गेट खोलते समय दबाव बढ़ने से मौत हुई है तो तीन महिलाओं की मौत बताई जा रही है और कई लोग घाल बताई जा रही है अस्पताल उन्हें बिजवाया गया है और इस सब के बीच में मुख्यमंतरी गहलूत ने जाच के आदेश दिये हैं इसमें के इसमें बॉडी का बॉस्टम करें जो सामने आया लेकिन जो चीज़ अभी तक हमारे पता चल रही है यह सुबहे के समय के लिए मंदर बन किया जाता है तो फिर जब वो चार सवाचार के असवास फुलता है मंदर के तो इसमें तेल का दिन संडे होनी की वज़े से और आज इकादशी होने की वज़े से घ्रीड के अप्रत्याशत संठा यहां पे रही है और एक डिट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर घ्रीड का जो खा तो इसमें हमने पूरी तरह से उसका अग्जानिंग किया कैसे घ्रत्मा करम हो तो उसमें कोई भगदर की घ्रत्ता न सते नारायन क्योंकि जो म्रतक हैं आश्रितों के लिए 5-5 लाख रूपे की घोशना की गई है म्रतक आश्रितों के लिए इसके लावा अभी क्योंकि आप खाटु शाम जी में मौजूद है जरा तस्वीरे दिखाएं कौन सी वो जगह हैं जहां पर इस तरह की घटना हुई यह लिए लिए जो आप चपल जूतियां दे सकते हैं यह जो पड़े हैं उनी लोगों के हैं जो सुपर बगदर के दोरान इसे गेट को पार करने के बाद में दर्सन करने की होड में थे लेकिन उससे पहले यह बड़ा हास्ता हो गया तीन महीलें की यहां पर मोत हुई है अ जुआ एक गाड़ यहां पर खड़ा है देखिए व्योस्तों नाम पर यहां से लाइन सुरू होती है एक गाड़ खड़े है जिम्हों को यह पता नहीं करना क्या है अगर हम मंदीर परिसर के अंदर भी हम यह बास चामने कितनी लापरवाई यहां पर परशासन की है पुलि आए नहीं को सु्षा कर्मी को दिया हुआ है लेकिर भी अपने जो करत घाकिनों को यह बास होई आपने नियुक्ते हैं इंद्वाचेम ने लेकिन लापरवाई भरी है इस पूरे मंदिर परिश्ण के अंदर हर व्यक्ति है करता है कि लगाई हूई है लेकिन उसके बावजूर भी जब सुबह यहां पर हासा हुआ तो यहां पर कौन की व्यक्ति नहीं था देखिए लोगों को तीन-तीन किलमेटर लंबी लाइन में ल यह लोग भगदर मस्ती है यह देखाने चाहेंगे यह देखिए यह लोग का जोश है इस परकार से लोग यहां पर भागते हैं तो आउमन ऐसा हासा होना लाजमी है कि ऐसा हासा आगे भी होगा हास सुबह आज जब हासा हुआ हास से बाद भी अभीता की परशासन चेता नहीं सब्सक्राइब कोई पुलिस कर्मी अब होना चाहिए उस वक्त ना मौजूद लेकिन अगर इस तरह हाथसा हुआ है तो अब अलर्ट हो जाना पुलिस का ये जिम्मेदारी पुलिस की बनती है लेकिन अभी भी वहां पर कोई मौजूद नहीं है एक व्यक्ति है सिर्फ जो उन लोगों को हटा रहा है या जो आस्था के साथ श्रधालू पहुँच रहे ह अब सवाल ये उड़ता है कि जिला प्रशासन इस वक्त क्या कर रहा है दूसरी बात ये है कि जो मंदिर प्रशासन है उनकी तरफ से अभी कौन-कौन मौजूद है और अगर श्रधालू से आप बात कर सके सत्य नारायन तो जरा उन से भी बात करें कि काटू साम जीय का जो मंदिर है अब हम फार स्टय की यहाँ तूर और ये नहीं पर इस सब्सक्राइब और कर जाधिन हों खर, टेग करें में आधू पर इसले अब कर दो घौन आपकी जाधा दिआगका थे प्रहिताय है की जब कोई प्यास्तक्राने वाल ऐसे में बड़ा हास्था शायद ओने की और प्रस्था से निंदिजार कर रहा है रमेश से बात करेंगे मारी इस तानी है समाजाता रमेश जी क्या कुछ हुआ था हास्था मैं बताना चाहूंगा कि ये जो गेट है सुबह सुबह सवा पांस बजे ये गेट खुला था और यहां इस गेट के ओपर भीड थी और भीड इतनी ज्यादा थी कहा जा सकता है कि चालीस से पचास हजार लोग इस भीड में थे और अचानक जब ये गेट खुला तो भगदर म होट है काफी परिशाण है यहां पर देखिए पुलिस कर्मी हाला की कोशिच करते रहे हैं इस प्रकार से सट्धालों को दखा दे जाता है यहां पर दूर-दूर आते हैं लेकिन को व्यश्था इस गेट की बात करें तो लगातार जो भगदर था थी लेकिन प्रौसानी की इंतिजामात की बाते बिल्कुल पूर्ट के फैल है जैपुर अगर बाते मंदिर में मंदिर परीसर के लिए कमेटी ने हर जगह इस प्रकार के सुर्फ से करमी खड़े हुए इनको पता भी क्या होने वाला है क्या हो गया इनको पूछा जाता तो यह बताते हैं कि हां अभी आ हाथसा हुआ था वह कौन सी जगें है तो गेता हम दिखाने चाह eden किThis यह वnhittफ हैं पर हासा हुआ था और ova ता इस डिश्गेट को खोला गया जाय कि यह लोग बाधते हैं लोगए यह भागते वे उसके बाद में इस गेट को पूरता बंद कर दिया गया इसके ताला लगा दिया गया जिसे के गेट दुबारा आज के दिन ना खुले आज 11 का दिन है 11 का दिन है बावजूदी परशासन सुद ने तक इन व्यक्तियों की इन शर्दानों कतारे लगाएं जिसके वर्षता ना बिगड़े ऐसे हास से दुबार ना हो किसी को पानी की प्यास लगी है किसी को बिमारी भी है लेकिन शायद ध्यान देने वाड़ा कोई नहीं है यह देखिए वो पूरा गेट अब बंद कर रहा है अना कि इस एक खोलना चाहिए यह रोव पूरी खाली है हम दिखाना चाहेंगे आपको के यह रोग फूरी खाली है लेकिन इसके बावजूद भी इुटों को नहीं खोला गया बलकि इंतजार किया जा रहा है दुबार ऐसा हास सा हो हम दि बच्चेहों इस भगदर का इंजार कर रही है तो दूसरा गेट है जासे अंदर विक्ती तो कोई रोकने वाला नहीं कोई टोकने वाला नहीं भगदर बतना लाजमी है संबावना यह देखिए देखिए जिस प्रकार से बगड़ हुई थी वह वह नजारा जो सुबह नजारा था वह नजारा दोबारा देखने मिल रहा भी हास्ता हो गया तीन मैलाओं ने अपनी जान देदी जान गवादी उसके बावजूद भी यहां की जो कमेटी है परशासन हैं वह विसक्त चेतानी बल्कि एकास्षे का और इंतजार कर रहा हैं ऐसे में जरूरत है कि यहां कतारे बनाई जाए कि बनाने के बाद में तरीका बत तरीके से लोगों को बेज़ादे दर्शन के लिए क्योंकि रास्तान से ने बल्कि पुर देश से लोगा है धान रखना होगा देखे छोटे-छोटे-छोटे-बच्चों को अपनी गोदी में लेकर नहां पर आया हैं हो सकता है कि बड़ा हास्ता हो दें ऐसे में दुबारा सोतना होगा पुलिस को या मंदिर कमिटी को कि ऐसा हास्ता दुबारा ना उसके लिए जो तरीके अपना जा सकते हैं वो पुलिस कर्मी वहाँ पर मौजूद है उनकी संख्या कितनी है और जरा उनसे भी पूछिए कि वो किस तरह से मुस्तैद हैं ज़स की तरह से कहीं उसके अंदर कोई बदलाव नहीं किया गया बलकि एक और हास्ता होने का इंतिजार किया जा रहा है हमने खुद रिसीप हाला कि जो एस्पी यहां के राश्तिव जी वो सुबह से ही मुईम में लगे वे एक गेट से दूसरी गेट भाग रहे हैं लेकिन हैं जायद चांपतें के कमी है ज़ंको कमीटित लुह उसकामीटित सब्सक्राइब कर लिए लेकिन आने के बाद सर्फ बाद में तो बेड़े को कंट्रोल कर लिया गया लेकिन आने के बाद सिर्फ यहां पर वही मिर्त्य तो दो लुग थे उनको फिर हम लोगा निसाइड किया आपको जो वो की टो कि कमेटिन दे रहा है कमेटे के आदमी काफी है अपर अलग अलग गुरूप लगा हुआ है दिखाएं नहीं दे रहे हैं अगर बात करें तो क्या कुछास सवा इनको पता नहीं और सते नाराइन यही कहा जा रहा था सुबेदी की होम गार्ड तो जरूर मौजूद थे जी सते नाराइन बात करें क vendo कि अगार्ण जभी मुजूंत के तो और पिल फूलिस बूंए यह कोई अधिके अ करी कि वह सुर्बगूत वह सुर्पी नहीं है Ch specify थे लोग आते हैं लेकिन कही ना कहीं ऐसा जो हास से होता है वो रास्तान का जो मंदिर है रास्तान की मिन बढ़न देखिए देखिए जिसरी crooked जिस्प्रकार सी यह पद्सक्राइब मस्ती और यह तो कई नहीं जागे हैं जागना पड़ेगा अगर यह जागे नहीं नहीं का हासल तक और को मुझूद है अगर कहने को तो दो सिपाई के एंदर है जो नई पर यह देखिए लोग हैं लटडू कुपाल जीक अपने कंद पूठा के ला रहे हैं लेकिन बात करें अगर यहां की विष्था आंको तो यहां की विष्था होगे ज़रूरी है यहां पर विष्था होना अगर विष्था नहीं हुगी तो हो सकता है कि एक बड़ा हास्त यहां पर दुबार हो जाए मेगा अपने आफ्सेगबरे में अखिल बाते गए हैं इनको किया सेवा करते के बात करें कोई नहीं कोई नहीं इस प्रेंकर में भी नहीं वाले उसने नहीं देखे वह तो हम दीवार भांद काते सेवा करने के लिए मंदर की हैं याँ कोई कोई कुलता नहीं है क्या करें बता हो मजबूरा जो हो रहा है कमेटी कि कमी के चलते इन्हें कमेटी के ऑफिस तक भी में दिवारे हैं वो फान के जाना परते हैं कि हम रास्तान के बाहर से हैं यूपी से आएं हम यहां सेवा करने के लिए हैं तब उनके ये कार्ड इशू होते हैं ये कार्ड बनाई जाते हैं इसके बावजूद भी इन्हें कोई विवस्ता नहीं मिलती है क्या कुछ करते हैं कमी हैं बहुत बड़ी कमेटी की कमी है इतनी मिलती तो कि मेंटी को सोचना चाहिए इनिकत वीवस्ता सब्सक्राइब दिखा रहे हैं उन तस्वीरों में या तो स्वैम सेवक दिखाई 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 दिए जो बाहर से सेवा करने के लिए आते हैं बाबा की या कोई होमगार्ट दिखाई दिए मंदिर प्रशासन कमिटी से कोई व्यक्ति वहाँ पर मौझूद है और अगर है तो उन जिम्मेदारों से पूछिए कि यह जिम्मेदारी किसकी होगी अब बिल्कुल मैंगा जातक हमारे नजर जाती है वहाँ तक केवल सेवादारी सेवादार नजर आते हैं मंदिर प्रशासन कमिटी से कोई भी व्यक्ति या मौझूद नहीं है उस व्यक्ति या घूमते रहते हैं उन से बात करने का प्यास करेंगे हाला कि जो सुरक्षागार्स है उन से हमने बात करने का प्यास करने के लिए कि हम यहां के नहीं हम तो सेवादार हैं सेवा करने के लिए हैं लेकि जैसे ही मीडिया को लोग देखते हैं कमेटी के लोग देखते हैं वो यहां से भाग जाते हैं बात करना नहीं चाहते हैं जो हास्ता हुआ है उससे वो बतना का एक भी व्यक्तियां मौझूद नहीं है जो कि इस थे की दिम्हेदा ले सके इन जो तीन महिनाओं की जान गई है उनका जिम्हेदार को नहीं यह बताने वाला कोई भी नहीं है ना कोई पुलिस अधिकारी मौझूद है ना कोई कमेटि का परशास्थ परदाब परफिंद यहां पर हो सकता है बिल्कुल और यह बहुती अच्रज की बात है आश्चरे की बात उठती है देश का इतना बड़ा मंदिर है खाटू शामजी का मंदिर जहां देश भर से लोग आते हैं लाखों लोग आज महां पर मौझूद है एक आदिशी का दिन है और जो सबसे जिम कर्मी यहां पर दिखाई देता है जो दिखाई देते हैं तो वो बस स्यवक दिखाई देते हैं या वो जो सेवादार बाहर से सेवा करने आ रही हैं और हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं विधायक वीरेंद्र सिंग विधायक जी आपसे जानना चाहेंगे यह तस्वीरें हम फर्स्ट इंडिया पर लगातार दिखा रहे हैं और यह तस्वीरें जहां सुबह हाथसा हुआ हाथसे के बाद प्रशासन पहुचा तो सही लेकिन अब जो तस्वीरें सामने आ रही है ना तो मंदर प्रशासन कमिटी से कोई मौजूद है और ना ही जिला प्रशासन से कोई जिम्मेदार मौजूद है मुझे क्या हूं, मैडा थीगे है, जो थी है, मंदिर कबैची है, जिजा पर्षा से ला है, साड़े पांस तुदी करता हैं, है ये, सोरी, हलो, हवाज है मेंगी, जी, बिल्कुल आरिये वीरेन जी, साड़े पांस नहीं करना है, तो मंदिर को ये 24 आवस नहीं को सकते गया, संददार होना है, इन गंटे बेट करना है, जार गंगे वो जो खटुचान दिस्कोएंगे, उठेंगे, पिद्रसन देंगे, तो मेरे ताइम में जो 24 आवस पलता है, 24 आवस और 11 को, वो संदे उत्यों ही 24 आवस नहीं करते हैं, और जो मंदिर कमेटी है, वो इसने तमासा म संदार है, जिसके बांसर कहां के है, उनको रिष्टर है माँसर के तो बांसर रिष्टर हैंगे, वो इसने ताहां के पठाशा को रिबोर्ट दिया, आज इखाने में एक बांसर की प्रड़ घ्एर कर जो वो उनको उठावठा के बाद पाज थे लोगों गो, वी आईपी द जी आपने इसे विधान सभा में भी इस मुद्दे को उठाया था अब ये वज़े जानना चाहें की कि जब विधान सभा तक इस मुद्दे की गूझ है ये हाथसा हो गया है आज ही ये हाथसा हुआ उसके बाद पी लापरवाही नजर आ रही है रेले की रेले निकल रहे हैं और लोग भगदर मचा रहे हैं फिर भी मंदर पिशासन से कोई मौचूद नहीं क्यों ये बेलगाम हो रही है इस्तितियां जब वे त्यार की जो जो थी वो इसके सारे कुड़ गया है उसकी जात कमिशनों उसमें जी जो कमिशना बंच तेव साम होता है उसने आज तक रिपोर दिए उस चार पिजोरियों की कितने पैसे थे किती जोरी होगे है रिकोर्ड में क्या है उसको अभी तक नहीं है जिने उटा नहीं वाद में जी जो आज समझ भी आ रही है लेकिन हाथसा होने के बाद उसके बावजूद जिम्मेदार गायम है बहुत बहुत शुक्रिया आपका विरेंजी हम से जोने के लिए